हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं gk और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे प्रीवियस ईयर के questions of Delhi police constable, जिससे आपको दोस्तों आपको एक आइडिया लग जाए कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में किस प्रकार के सवाल जो है पहले पूछे गए हैं, जिन बेसिस पे हम लोग आगे चल के मॉक टेस्ट, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी लगाएंगे। तो कुछ दिन अभी हम लोग लगाने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो अभी हमारे पास समय है थोड़ा सा, तो अभी से तैयारी शुरू कर देंगे। नवंबर में आपके एग्जाम्स होंगे, नवंबर दिसंबर में। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। लेकिन भर भर के गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। एक बार जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो लोग यहाँ पर अभी तक नहीं जुड़े हैं, सो that कि वो भी जुड़ सकें और हम इसकी शुरुआत कर सकें। तो चलिए इसके साथ शुरुआत करते हैं और बढ़ेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट जो है आपके लिए ये रहा, you you are more stronger than what you think. तो दोस्तों जितना आप सोचते हो आप उससे कई ज्यादा जो है स्ट्रांग हो। सिर्फ आपको क्या करना है, खुद पे भरोसा करना है और ठीक है। और इसलिए अब हम लोग यहाँ पर डेली क्लास करने वाले हैं मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे सुबह सात बजे से लेके ये आठ बजे तक क्लास होगी, जहां पर हम लोग करेंगे gk जीएस के क्वेश्चन, ठीक है, gk जीएस के question for Delhi police constable DPC, DPC मतलब दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए, ठीक है। तो आप मेरे साथ यहां पर डेली जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। और सभी लोग फटाफट से क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं पहले क्वेश्चंस के लिए। तो जल्दी जल्दी से एक बार यस टाइप कर दीजिए और हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहां पे यस आ चुका है और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे हैं which of the following article, ठीक है, article of the Indian constitution provide the procedure for impeachment of president. Bharat के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया प्रदान करता है? आर्टिकल 78, 73, 61 और 88। कौन सा अनुच्छेद है? वेरी गुड सुनील, बलजीत बहुत ही बढ़िया, bright, very good Neha. Article 61 is the correct answer. क्या हो जाएगा यहाँ पे? आर्टिकल 61 जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब कई बार आप लोग से यह भी पूछा जाता है कि बताइए कि किस देश से ये जो है लिया गया है इंपीचमेंट, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं इंपीचमेंट, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, महाभियोग कहते हैं, क्या कहते हैं, महाभियोग कहते हैं। तो महाभियोग कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है यूएसए से। कहाँ से लिया गया है? USA, United States of America से। ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है कई बार एग्जाम में।
इंपीचमेंट में देखिए कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो इलेक्टेड और नॉमिनेटेड मेंबर दोनों पार्टिसिपेट करते हैं, जबकि इलेक्शन में नॉमिनेटेड मेंबर पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, लेकिन जो है इंपीचमेंट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं राष्ट्रपति मतलब प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट की ही हम बात कर रहे हैं महाभियोग की, तो प्रेसिडेंट अभी प्रेजेंट में कौन है, तो द्रौपदी मुर्मू है। कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। और अगर आपसे ये सवाल पूछ लिया जाए कि बताइए प्रेसिडेंट किस आर्टिकल में मेंशन है, तो आर्टिकल 52 में मेंशन है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर्टिकल 61 करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए, ठीक है। अगला जो है आपके लिए ये रहा सवाल, In which state is Gol Gumbaz the tomb of Adil Shah situated? कह रहे हैं कि गोल गुंबज आदिल शाह का जो है मकबरा किस राज्य में स्थित है? क्या वो कर्नाटका में है, तमिलनाडु, केरला और तेलंगाना? कहां पर है जल्दी से सभी लोग बताइए। सुनील कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, काव्या जी कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा? फटाफट से सभी लोग बताएंगे। चले, जो लोग ए ऑप्शन कर्नाटका कर्नाटका कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, Karnataka is the correct answer. Karnataka की अगर मैं बात करता हूं तो अभी जो है इसकी कैपिटल क्या है भाई, बेंगलुरु है, है ना, बेंगलुरु, ये याद रखिएगा। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ के सीएम कौन है, तो सिद्धारमैया, ठीक है, ये हाल ही में बने हैं इसलिए अपन डिस्कस कर रहे हैं, सिद्धारमैया, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगर पूछेगा गवर्नर कौन है, राज्यपाल, तो थावर चंद गहलोत, ठीक है, कौन है, थावर चंद गहलोत जी हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए सवाल यहाँ पर ये बनता है, देखिए हमारे भारत में सबसे बड़ा गुंबद जो है वो गोल गुंबद है, ठीक है, और ये जो है आदिल शाह के द्वारा है। और आदिल शाह कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, बाहमनी, ठीक है, बाहमनी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, ये आपको ध्यान रखना है। बाहमन, बाहमनी डायनेस्टी का जो है जो स्थापना कब हुई थी, एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था, 1347 में हुआ था। कब हुआ था, 1347 में। किसने किया था, तो हसन गंगू ने। किसने किया था, हसन गंगू ने किया था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी पूछा जा सकता है। हसन गंगू ने जो है इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। अगर पूछा जाएगा कि बहमनी जो किंगडम थी उनकी जो है राजधानी क्या थी, तब आपको आंसर क्या करना पड़ेगा कि गुलबर्गा। क्या थी उनकी राजधानी, कैपिटल। अगर क्योंकि एग्जाम में कई बार कैपिटल पूछ लिया जाता है तो गुलबर्गा याद रखिए, क्या है, गुलबर्गा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, the National Assembly of the Republic of Mauritius had unanimously elected, ये देखिए पुराना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, चलिए इसको करते हैं। The battle of Khanwa was fought between dash and Rana Sanga. कह रहे हैं खनवा का युद्ध जो है वो डैश और राणा सांगा के बीच में लड़ा गया था। किसके, औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर और बाबर। किसके बीच में लड़ा गया था, जल्दी जल्दी से बताइए। बाबर कह रहे हैं ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर।
Very good Neha, Sunil, Bright, Rishi, Meenu, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे Babur, option number four correct answer. अब देखिए बाबर की अगर हम बात करते हैं तो बाबर ने ही मुगल एम्पायर की जो है शुरुआत की थी, ठीक है। और बाबर को किस नाम से जाना जाता है? कलंदर के नाम से जाना जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछ लिया जाता है कई बार। बाबर ने स्थापना कब की थी? 1526 में स्थापना की थी। बाबर के अगर हम देखें पिता साइड से ये किसको बिलोंग करता है, तो किसको बिलोंग करता है? तैमूर को बिलोंग करता है अगर इसके पिता के साइड से देखें। और अगर मदर के साइड से देखें तो ये किसको बिलोंग करता है? चंगेज खान को। किसको बिलोंग करता है? चंगेज खान को बिलोंग करता है। बाबर जो है दोस्तों, इसको किसने इनवाइट किया था बाबर को? तो बाबर को इनवाइटेड बाय दौलत खां। किसके द्वारा इनवाइट किया गया था? दौलत खां। अब दौलत खां कौन था? दौलत खां जो था ये इब्राहिम लोधी का भाई था और ये चाहता था कि इब्राहिम लोधी को हरा दिया जाए और इसको राजा बना दिया जाए, है ना। बाबर 1526 में लड़ाई लड़ा था, ठीक है, 1527 में लड़ाई लड़ा था, 1528 में लड़ाई लड़ा, 1529 में और 1530 में टपक गया, ठीक है, मतलब मृत्यु हो गई, याद रखेंगे। 26 में जो लड़ाई लड़ी थी उसको हम लोग कहते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है, पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है, जो कि किसके किसके बीच में हुई थी? इब्राहिम लोधी के बीच में हुई थी और बाबर। तो बाबर इन सारे ही जितनी भी लड़ाइयां हुई थी उनमें जीत हासिल किया था, ठीक है। दूसरा जो युद्ध था 1527 में वो कौन सा हुआ था? खनवा का युद्ध हुआ था। क्या? खनवा का युद्ध राणा सांगा के बीच में हुआ था और यही आपसे सवाल अभी क्वेश्चन में पूछा गया था, ठीक है, राणा सांगा के साथ, ठीक है। फिर उसके बाद कौन सा हुआ था? चंदेरी का युद्ध हुआ था और लास्ट में जो है घाघरा का युद्ध हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बात करें, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की आप लोगों के लिए क्लासेस स्टार्ट कर दी गई हैं। जो लोग कह रहे थे कि सर यहाँ पे लाई जाए क्लासेस, तो डेली होगी दोस्तों आप लोग क्लासेस। टाइम नोट डाउन कर लीजिएगा, सुबह सात बजे दोस्तों मैं आपके लिए gk जीएस की क्लास लेकर आ रहा हूं, ठीक है, तो जो अभी लाइव चल रही है आपकी सेशन। फिर उसके बाद दोपहर को तीन बजे जो है नीतीश सर आपके लिए क्लास लेकर आएंगे। फिर उसके बाद शाम को छह बजे अभिनव सर रीजनिंग की क्लास आपके लिए लेकर आएंगे और रात को साढ़े आठ बजे सुनील सर जो है आप लोग के लिए कंप्यूटर की क्लास लेकर आएंगे फॉर दिल्ली पुलिस। तो आप इन क्लासेस में आप लोग जुड़ सकते हो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। Who among the following is known as the frontier Gandhi? निम्नलिखित में से किसे जो है फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है? चंद्रशेखर आजाद, खान अब्दुल गफर खान, जवाहरलाल नेहरू और भगत सिंह। किसको कहा जाता है भाई? फटाफट बताइए। मीनू कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं sir B option, B option, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
तो अगर देखिए, अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पे खान अब्दुल गफर खान, ठीक है, ये याद रखेंगे कौन हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर टू जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन्हीं को बच्चा खान के नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से? बच्चा खान के नाम से भी जाना जाते थे ये, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इन्होंने खुदई खिदमतगार की जो है शुरुआत की थी। किसकी शुरुआत की थी? खुदई खिदमतगार की, ठीक है, खिदमतगार की। फिर उसके बाद इन्होंने रेड टी रेड शर्ट, कौन सी रेड शर्ट की भी शुरुआत की थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और खान अब्दुल गफर खान पहले फॉरेनर बने थे जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है, he was the first foreigner जिनको दिया गया, है ना। सभी लोग बताइएगा किस वर्ष में दिया गया था। होमवर्क नंबर वन लिख लीजिए, सभी लोग को बताना है कमेंट बॉक्स में कि इनको भारत रत्न किस वर्ष में दिया गया था। ये पहले व्यक्ति थे जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आगे बात करें, चलिए very good, yes Bhanu good morning. चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? खान अब्दुल गफर खान, ठीक है। अगला सवाल, which of the following article of the Indian constitution deal with the administrative tribunals, ठीक है, कह रहे हैं कि भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन सा जो है प्रशासनिक न्यायाधिक न्यायाधिकरणों से संबंधित है। आर्टिकल 323 ए, आर्टिकल 271, आर्टिकल 290 ए और आर्टिकल 307, कौन सा है फटाफट से बताइए। सुदेशना 1980 कह रहे हैं, नहीं 1980 में भारत रत्न नहीं मिला था खान अब्दुल गफर खान को। आपको होमवर्क में कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, ठीक है। चलिए यहां पे बताइए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। 323 ए कह रहे हैं, कौन कह रहे हैं ये? ये कह रहे हैं सुदेशना। सुदेशना जी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 323 A is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ट्रिब्यूनल को ऐड किया गया था three forty second constitutional amendment act से, ठीक है। किससे किया गया था? Forty second constitutional amendment act 1976, जिसको हम लोग मिनी क्या कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, ठीक है, लघु संविधान भी कहा जाता है इसी को, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये किस भाग का पार्ट है तो आपको याद होगा, याद होगा ट्रिब्यूनल जो है भाग चौदह ए में, किसमें, फोर्टीन ए में मेंशन है, ये याद रखिएगा। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए तो आपको याद रख लेना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। तो 323 ए में आपको क्या मिल जाएगा, constitution deals with the administrative tribunals, ठीक है। अगला आपके लिए ये रहा Dhumahal. Dhumahal is a famous folk dance of which of the following state और यूनियन टेरिटरी। धुमहल जो है निम्नलिखित में से किस राज्य का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है? क्या ये उत्तराखंड है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है और जम्मू कश्मीर है? कौन सा है फटाफट से बताएंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से। धुमहल जो है ये किस राज्य में आपको जो है डांस देखने को मिलता है?
कह रहे सर जम्मू होना चाहिए, ओके वेरी गुड। यहाँ पे आ, सुनील, सुदेशना, नेहा, वेरी गुड। जो लोग कह रहे हैं यहाँ पर जम्मू कश्मीर, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? जम्मू कश्मीर। अच्छा देखिए, एक सवाल यहाँ पे ये पूछा जाता है कि ये कौन से ट्राइब के द्वारा परफॉर्म किया जाता है, तो वट्टल ट्राइब। कौन सी ट्राइब? वट्टल ट्राइब के द्वारा परफॉर्म किया जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। अगर मैं बात करता हूं जम्मू कश्मीर में ही आपको राउफ, राउफ डांस भी जो है ये देखने को मिलेगा। राउफ कुड, कुड, कुड डांस भी यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके के आपसे सवाल पूछे जाते हैं। जम्मू कश्मीर जो है एक यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। पहले ये राज्य था, लेकिन 2019 के बाद जो है ये एक केंद्र शासित प्रदेश हो गया है। और इसके जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर अभी प्रेजेंट में जो है वो कौन है, तो मनोज सिन्हा जी हैं। कौन है? मनोज सिन्हा जी हैं, ये याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। आ, हाँ जी, अगला सवाल, the water cycle is also called dash. जल चक्र को डैश भी कहा जाता है, क्या कहते हैं? जियो साइकिल कहते हैं, हाइड्रोलॉजिक साइकिल कहते हैं, हाइड्रोफोबिक साइकिल या फिर हाइड्रोजन साइकिल। जो वाटर साइकिल होता है उसको क्या कहा जाता है, जल्दी से बताइए। बी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं? तो हाइड्रोलॉजिक साइकिल, हाइड्रोलॉजिक साइकिल जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। वाटर साइकिल को हाइड्रोलॉजिक जो है यहाँ पे साइकिल कहा जाता है, ये ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर टू जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल, as per the finding of 2011 census, देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार जो है Kerala has the highest sex ratio of with the 108 four female per thousand male, while dash has the lowest sex ratio in India with just of 877 women per thousand males, ठीक है। बताना है 2011 की जनगणना के निष्कर्षों के अनुसार जो है केरल में प्रति हजार पुरुषों पर एक हजार चौरासी महिलाओं के साथ जो है अधिकतम लिंगानुपात है, जबकि डैश का भारत में लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों पर सिर्फ 877 महिलाओं के साथ जो है सा, साथ न्यूनतम है। पंजाब, राजस्थान, झारखंड, हरियाणा, कहाँ का है दोस्तों? हरियाणा। हरियाणा जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो लोग हरियाणा कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, याद रखिएगा हरियाणा, ठीक है। अब मैं देखिए दोस्तों यहाँ पे सवाल ये पूछा जा सकता है कि इंडिया की, इंडिया की जो है वो कितनी है लिंग अनुपात, सेक्स रेशियो जो है भारत का कितना है, ये पूछा जा सकता है। और हमें पता है कि सेक्स रेशियो मतलब लिंग अनुपात, और लिंग अनुपात किस तरीके से निकाला जाता है तो आपको ध्यान रखना है, उसमें महिलाओं का जो है अनुपात बताया जाता है हजार पे, ठीक है, हजार पुरुषों पे। तो अगर हम बात करें भारत का जो लिंग अनुपात है वो नौ सौ तिरालीस है। कई जगह आपको 940 भी मिलेगा, तो जो भी ऑप्शन मिलेगा 940 या फिर 943, उनमें से आपको टिक लगा देना है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ चले। अच्छा, अगर आपसे देखिए डिकेडल ग्रोथ पूछा जाता है, ठीक है, डिकेडल ग्रोथ कितनी थी 2011 के जनगणना के अनुसार, तो डिकेडल ग्रोथ 17% थी, ठीक है, कितनी थी? 17.3, 17.7%, ठीक है, 17.7%, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, which of the following gases is necessary for combustion? कह रहे हैं दहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस आवश्यक है? क्या वो हाइड्रोजन है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है या फिर ऑक्सीजन है? कौन सी गैस इंपॉर्टेंट है? राहुल कह रहे हैं सर ऑक्सीजन होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चले, जो लोग यहाँ पे ऑक्सीजन ऑक्सीजन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑक्सीजन हो जाएगा। ऑक्सीजन की अगर मैं बात करता हूं तो ये जो है इसको के शीले के द्वारा जो है डिस्कवर किया गया था। किसके द्वारा? के शीले के द्वारा जो है डिस्कवर किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। It was discovered by K Scheele, ठीक है। तो ऑक्सीजन जो है ये दोस्तों कंबशन में हेल्प करती है, अगर ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो कंबशन नहीं हो पाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ऑक्सीजन की अगर हम बात करें, अगर O3 लिख देते हैं तो ये क्या कहलाता है? ओजोन कहलाता है। क्या कहलाता है? ओजोन, ठीक है, ये याद रखिएगा, ओजोन कहते हैं। और ऑक्सीजन O2 होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, seed crop insurance began India in the year dash. Bharat में जो बीज बीज फसल बीमा वर्ष डैश में शुरू हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे, निन्यानवे दो हजार, दो हजार तीन दो हजार चार और इक्यानवे बानवे। कब हुआ था? फटाफट से सभी लोग बताइए, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए आपका ऑप्शन नंबर, यहाँ पे अगर हम बात करें, सभी लोग सबसे पहले तो यहाँ पे बता दीजिए कि सीड क्रॉप इंश्योरेंस की जरूरत क्यों पड़ी थी, ठीक है। कई बार ऐसा होता था दोस्तों कि किसान जो है फसल लगाते थे और फसल जो है पूरी तरीके से अच्छे से नहीं हो पाती थी due to some reason, climatic effect की वजह से। तो इस इस समय फिर क्या शुरुआत किया गया, सीड क्रॉप इंश्योरेंस, ठीक है, बीज फसल बीमा शुरू की गई और ये शुरुआत हुआ था 1999-2000 में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये 1999-2000 में स्टार्ट किया गया था खरीफ क्रॉप के लिए। पहले 11 राज्यों में इसकी शुरुआत की गई थी, 11 स्टेट में पायलट बेसिस पे, बाद में बाकी राज्यों में भी इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। यस, वेरी गुड सोनू, जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर 2 उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, what is the national game of US? देखिए कह रहे हैं कि अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है, क्या वो टेनिस है, बास्केटबॉल है, बेसबॉल है या फिर गोल्फ है? कौन सा है जल्दी से बताइए।
आ, यहाँ पे कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग चलिए, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सर बास्केटबॉल बास्केटबॉल, उनका गलत होगा, बेसबॉल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, बेसबॉल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए बेसबॉल की अगर हम बात करते हैं तो बेसबॉल की शुरुआत कब हुई थी, 1938 के समय में हुई थी, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर जो है, अगर हम बात करते हैं बेसबॉल फेडरेशन जो है, बेसबॉल फेडरेशन, बेसबॉल फेडरेशन का अगर आपसे हेडक्वार्टर पूछ लिया जाएगा तो हेडक्वार्टर जो है लुसाने में है। कहाँ पे है? लुसाने। और लुसाने कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। तो स्विट्जरलैंड में है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे पूछा जाए कि बेसबॉल की शुरुआत कब हुई थी, ठीक है, तो 1938 में, 1938 में, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हमारे पड़ोसी देश के जो है राष्ट्रीय खेल कौन-कौन से हैं, जैसे कि हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश, तो बांग्लादेश का जो है राष्ट्रीय खेल कौन सा है? कबड्डी है। कौन सा है? कबड्डी है, ठीक है। फिर नेपाल का पूछ लेंगे, नेपाल और जो है श्रीलंका का कौन सा है, तो वो है वॉलीबॉल। कौन सा है? वॉलीबॉल है, ठीक है, याद रखिएगा वॉलीबॉल। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि भूटान का कौन सा राष्ट्रीय खेल है, तो तीरंदाजी मतलब आर्चरी है, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाएगा कि चाइना का कौन सा है, तो पिंग पोंग कहते हैं, ठीक है। पिंग पोंग मतलब टेबल टेनिस, ठीक है, पिंग पोंग मतलब टेबल टेनिस, ठीक है। पाकिस्तान का जो है कौन सा है राष्ट्रीय खेल, तो हॉकी है। कौन सा है? हॉकी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सभी लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि म्यांमार का कौन सा, म्यांमार जो है उसका राष्ट्रीय खेल कौन सा है, म्यांमार का नेशनल गेम कौन सा है, ये आप कमेंट करके बताइएगा। सेकंड होमवर्क है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे हैं what is the name of the scheme announced by the government of India to boost the production and processing of tomatoes, onion and potatoes as a part of an objective to check the price volatility in these items. ठीक है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है। टमाटर, प्याज और आलू में मूल्य अस्थिरता की जांच करने के उद्देश्य के इनके उत्पादन और प्रसंस्करण को जो है बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा घोषित योजना का नाम क्या था? Operation pink, operation green, operation yellow और ऑपरेशन व्हाइट। क्या हो जाएगा? यहां पे कह रहे हैं सर ऑपरेशन ग्रीन होना चाहिए, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? चले, जो लोग ऑपरेशन ग्रीन ग्रीन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑपरेशन ग्रीन हो जाएगा।
ठीक है। अच्छा देखिए, एक ग्रीन जो है यहाँ पे आपसे ग्रीन रेवोल्यूशन भी पूछा जाता है, ठीक है, हरित क्रांति भी पूछी जाती है। ग्रीन रेवोल्यूशन की जो शुरुआत हुई थी, ग्रीन रेवोल्यूशन अलग है, देखिए ऑपरेशन ग्रीन अलग है, ये 2018 में आया था, ठीक है, और जो है ग्रीन रेवोल्यूशन जो है उन्नीस सौ छाछठ में आया था, ठीक है। और ये जो शब्द दिया गया था ग्रीन रेवोल्यूशन, ये विलियम गिडे के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा? विलियम गिडे के द्वारा। और ग्रीन रेवोल्यूशन के पितामह जो है फादर, अगर आपसे इंडिया में पूछेगा, ठीक है, इंडिया में तो कौन हो जाएंगे, जल्दी से बताइए? एम एस स्वामीनाथन जी। कौन? एम एस स्वामीनाथन जी हो जाएंगे इंडिया में। अगर जो है फॉरेन में पूछा जाएगा, वर्ल्ड में पूछा जाएगा, तो आप कहोगे कि नॉर्मन बोरलॉग। कौन हो जाएंगे? नॉर्मन बोरलॉग हो जाएंगे। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following values represent the pH of an acidic solution? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा जो है मान एक अम्लीय विलयन के पीएच के जो है प्रतिनिधित्व करता है। 9, 12, 8 और 2, क्या होगा? यहां पे कह रहे हैं सर 2 होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर? चलिए, जो लोग यहाँ पे दो दो कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रख लेना है, क्योंकि हमसे क्या पूछ रहा है, एसिडिक सॉल्यूशन। और देखिए पीएच स्केल जो होती है वो जीरो से लेके 14 तक होती है। कहां से? जीरो से 14, और बीच में होता है सेवन। सेवन को हम लोग कहते हैं न्यूट्रल। न्यूट्रल मतलब होता है उदासीन। क्या होता है? उदासीन, ठीक है। अगर आप सात के नीचे रहते हो तो इसका मतलब है आप एसिड में हो, ठीक है, एसिडी एसिडी जहां पे एसिडिटी बढ़ती जाएगी, ठीक है। और अगर आप सेवन के ऊपर जाते हो तो बेसिसिटी बढ़ती जाती है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, क्षारता बढ़ती जाती है। यहाँ इस तरफ आएंगे तो अम्लता बढ़ती है, ठीक है। ये जो स्केल है ये किसके द्वारा दी गई थी? सोरेन के द्वारा, ठीक है, साइंटिस्ट सोरेन थे, उनके द्वारा दिया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो अब देखिए सात के नीचे जो होगा वही नंबर आपको क्या करेगा, एसिड को शो करेगा। तो सात के नीचे सिर्फ हमें दो ही दिख रहा है जो कि ऑप्शन नंबर फोर में है, बाकी तो सब सात से बड़े हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है आपका option number four correct answer होगा, ठीक है। सोरसेन, यस सोरसेन यहाँ पे साइंटिस्ट है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, where will the FIFA World Cup 2026 be be held? FIFA विश्व कप 2026 कहां आयोजित किया जाएगा, ये आपसे पूछा गया है। China, Japan, South Korea, Russia, Belarus, Finland, US, Canada, Mexico, UAE और कतर और सऊदी अरेबिया। जल्दी से बताइए 2026 का फीफा कहां पर होगा? राहुल कह रहे हैं सर सी होना चाहिए, बॉस कह रहे हैं सर सी, ठीक है। तो जो लोग यहां पर कह रहे हैं सर होना चाहिए आपका option number C C C, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। US, Canada, Mexico is the correct answer, ये याद रखना है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट तो आंसर हो गया, यूएस, कनाडा, मैक्सिको। अब सवाल यहाँ पर ये उठता है फीफा की जो है शुरुआत कब हुई थी, इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? तो 1904 में हुआ था। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पर है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। फिर आपसे पूछेंगे कि इसके जो चेयरमैन हैं या फिर प्रेसिडेंट आप कौन है, तो याद रखिएगा ज्ञानी इन्फेंटिनो है। कौन है?
ज्ञानी इन्फेंटिनो है। इसके अलावा आप देखिए सवाल क्या पूछा जा सकता है कि फीफा 2022 जो है ये कहां पर हुआ था आयोजित, ठीक है, तो ये आपको बताना पड़ेगा कि कतर की कैपिटल दोहा में हुआ था। कहां पे हुआ था? दोहा में, ठीक है। फिर आपसे पूछेंगे कि शुभांकर मैस्कट क्या था फीफा का, तो लाइव क्या था? लाइव था, ये याद रखेगा। फाइनल जो है किसके किसके बीच में हुआ था, तो फाइनल जो है ये अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच में, किसके? अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच में हुआ था। और अर्जेंटीना जो थी ये विनर थी और फ्रांस जो थी ये रनर अप थी, ये आपको ध्यान रख लेना है। फिर आपसे पूछा जाएगा कि बताइए गोल्डन बॉल किसे दिया गया, तो गोल्डन बॉल दिया गया था लियोनेल मेसी को। किसको दिया गया था? लियोनेल मेसी को। गोल्डन बूट किसको दिया गया था? एम्बाप्पे को दिया गया। किसको? किलियन एम्बाप्पे को दिया गया। और गोल्डन ग्लव्स किसको दिया गया, तो वो मार्टिनेज को दिया गया था। किसको दिया गया था? मार्टिनेज को दिया गया था। तो ये नाम ऐसे कुछ इस प्रकार से सवाल आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़े, और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया, एक बार फटाफट से लाइक और जल्दी से शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहा है select the river on which Singur dam has been build. देखिए उस नदी का चयन कीजिए जिस पर सिंगूर बांध बनाया गया है। क्या वो मंजीरा है, झेलम है, नर्मदा है और कावेरी है? जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर यहां पे क्या होगा। झेलम कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग? तो दोस्तों जो लोग झेलम झेलम कह रहे हैं तो मैं आपको बता दूं उनका गलत आंसर हो जाएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर मजीरा हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। जो सिंह जो है मंजीरा, मंजीरा मंजीरा जो है ये कहाँ से निकलती है? तो मंजीरा निकलती है बालाघाट रेंज से निकलती है, महाराष्ट्र से निकलती है, ठीक है। बालाघाट रेंज महाराष्ट्र से, इसका ओरिजिन जो है वो बालाघाट रेंज है, ठीक है, महाराष्ट्र से निकलती है, ये याद रखिएगा। अच्छा, सिंगूर बांध जो है, अगर आपसे पूछा जाएगा ये सिंगूर बांध बनाया कब गया था, तो 1989 में, ठीक है, 1989 में ये बनाया गया था। और ये जो मंजीरा नदी है, ये जो है ये एक ट्रिब्यूटरी है किसकी? गोदावरी नदी की। गोदावरी नदी की एक सहायक नदी है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, गोदावरी। अब देखिए नर्मदा नदी पे भी एक फेमस बांध है। देखिए करेक्ट आंसर तो यहाँ पे मंजीरा हो गया, ठीक है। नर्मदा नदी पे कौन सा है? सरदार सरोवर, ठीक है, फेमस बांध है सरदार सरोवर बांध जो है, ये आप लोगों से कई बार पूछा जाता है। कावेरी पे कौन सा है? कावेरी पे मेटूर बांध है क्या? सभी लोग फटाफट से बताएंगे यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे, ठीक है।
और ये मैटूर पूछा जा चुका है ऑलरेडी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अच्छा, Aurangzeb ruled the Mughal empire from dash. देखिए औरंगजेब ने डैश से लेकर डैश तक मुगल साम्राज्य की जो है पर शासन किया। 1655 से लेकर 1709, सोलह से लेकर 1707, सोलह से लेकर 1709 और 1656 से लेकर 1708। क्या होगा करेक्ट आंसर? बी ऑप्शन प्रियांशी कह रहे हैं, अजय कह रहे हैं 1707, मतलब आपको ये पता है कि उन्होंने कब तक राज किया है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर टू, सोलह से लेके 1707। देखिए सोलह में जो है तबीयत खराब हो गई थी शाहजहां की, ठीक है, शाहजहां की तबीयत खराब हो गई थी और शाहजहां के पुत्र थे, यहाँ पे आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर याद करना है, डैम्स। ट्रिक क्या है? डैम्स, ये ट्रिक है, ठीक है। डी से क्या हो जाएगा? सबसे बड़ा पुत्र था दारा शिकोह, फिर दूसरे नंबर पे था औरंगजेब, कौन था? औरंगजेब। तीसरे नंबर पे था मुराद शाह, कौन था? मुराद शाह। और चौथे नंबर पे था शाह सुजा, ठीक है। अब इन चारों में लड़ाई होने लगी सोलह में जब दोस्तों यहाँ पे शाहजहां की तबीयत खराब हुई, औरंगजेब जो था, ठीक है, इसने दोस्तों अपने भाइयों को हरा के जो है विजय प्राप्त कर ली और औरंगजेब को ही लिविंग सेंट, इंग्लिश में कहते हैं लिविंग सेंट, हिंदी में कहते हैं जिंदा पीर, क्या कहते हैं? जिंदा पीर कहा जाता है, ये ध्यान रखेगा। इसी ने इसी इसी ने ही जो है दोस्तों आपको याद होगा बीबी का मकबरा, कौन सा? बीबी का मकबरा बनवाया है। और बीबी का मकबरा आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो वो मिलेगा औरंगाबाद में, ठीक है। और औरंगाबाद जो है ये कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में है। और, और मैं आपको बता दूं औरंगाबाद का नाम बदल दिया गया है, क्या कर दिया गया है? छत्रपति संभाजी नगर, ठीक है। अभी इसका प्रेजेंट में नाम क्या हो चुका है? छत्रपति संभाजी नगर, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, which of the following port in India has been renamed as Deendayal port. ठीक है, भारत में निम्नलिखित में से किस बंदरगाह का जो है नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया है? कांडला पोर्ट, कोची पोर्ट, ट्यूटिकोरिन और यहाँ पे कामरा, यहाँ पे कामराजार। कह रहे सर कांडला होना चाहिए, ओके। जो लोग कह रहे सर कांडला कांडला, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? कांडला पोर्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कांडला पोर्ट मौजूद कहाँ पर है? सबसे पहली बात देखिए, कांडला पोर्ट तो करेक्ट आंसर है, ये गुजरात में मौजूद है। कहाँ पे है? गुजरात में है। हमारे भारत में अगर हम बात करते हैं, इंडिया में जो है मेजर पोर्ट अगर आपसे पूछा जाएगा तो तेरह मेजर पोर्ट आपको मिलेंगे, ठीक है, तेजा तेरह जो है मेजर पोर्ट आपको मिलेंगे, ठीक है। सबसे बड़ा अगर कंटेनर, लार्जेस्ट कंटेनर अगर आपसे पोर्ट पूछा जाएगा भारत का, तो वो कौन सा हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, जो कि कहां पर है? महाराष्ट्र में है।
सदर्न मोस्ट पोर्ट पूछेंगे कि सदर्न मोस्ट पोर्ट कौन सा है, तो अब तो आप आंसर कर देंगे ट्यूटीकोरिन पोर्ट है, जो कि तमिलनाडु में ट्यूटीकोरिन, ठीक है, ट्यूटीकोरिन पोर्ट बोला जाता है। फिर उसके बाद पूछा जाएगा कि बताइए कि पारादीप पोर्ट कहाँ पर है, तो पारादीप जो पोर्ट है वो कहाँ पर है, उड़ीसा में है। कहाँ पे है, उड़ीसा में है, ठीक है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट जो है वो कहाँ पर है, तो आप कहो दोगे कि पश्चिम बंगाल में है। मोरमुगांव पोर्ट कहाँ पे है, तो गोवा में है। मझगांव पोर्ट कहाँ पर है, तो महाराष्ट्र में है। इस तरीके के सवाल भी पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। Yes, deepest port, very good Baljeet. Deepest port जो है वो विशाखापट्टनम है। कौन सा है डीपेस्ट पोर्ट, वो विशाखापट्टनम है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अच्छा, which of the following provision is correct, कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान जो है वो सही है। कह रहे हैं भाग चार of the Indian constitution in deals with the citizenship, ठीक है। भाग चार of the constitution India deal with the directive principle of the state policy. भाग तीन part three of the constitution of India deal with the fundamental duties, और part two of the constitution of India deals with the fundamental right. इनमें से कौन सा सही है ये आपको बताना है। कह रहे बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, बाकी लोग क्या कहेंगे? चले, जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं sir B option, B option, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भाग चार जो है वो किससे संबंधित है? Directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देश से संबंधित है। जबकि देखिए भाग चार ए किससे संबंधित है? ये फंडामेंटल ड्यूटी से संबंधित है, इसलिए ये कथन गलत हो गया, ठीक है। किससे संबंधित है ये? फंडामेंटल ड्यूटी, तो कथन गलत हो गया। भाग तीन जो है ये फंडामेंटल राइट से है, किससे है? फंडामेंटल राइट से है, इसलिए ये भी कथन जो है गलत हो गया। और भाग दो जो है ये नागरिकता से संबंधित है, सिटीजनशिप से संबंधित है, इसलिए ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया। तो सिर्फ करेक्ट कौन सा है? ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। अच्छा, who is the writer of the song सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा जो है गीत के लेखक कौन है? क्या वो मोहम्मद इकबाल हैं, रविंद्रनाथ टैगोर हैं, चंद्रशेखर आजाद हैं और भगत सिंह हैं? कौन है फटाफट बताइए। मोहम्मद इकबाल कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग? चलिए, जो लोग मोहम्मद इकबाल मोहम्मद इकबाल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसको देखिए मोहम्मद इकबाल के द्वारा जो है ये उर्दू लैंग्वेज में जो है इस सॉन्ग को लिखा गया है, ठीक है। किस लैंग्वेज में? उर्दू लैंग्वेज में, ये याद रखिएगा अगर आपसे पूछ लेते हैं, ठीक है। इसी को तारीफ़ हिंद भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तराना ए हिंद या तारीफ़ हिंद, तराना ए हिंद, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। और इसको पहली बार पब्लिश कब किया गया था? ये अगस्त 1904 में पब्लिश किया गया था। कब किया गया था? अगस्त 1904 में पब्लिश किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? तराना ए हिंद, ठीक है, तराना ए हिंद, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आ, इसको लेफ्ट करते हैं। हाँ जी, Who among the following bestowed upon Milkha Singh the title Flying Sikh? देखिए कह रहे हैं मिल्खा सिंह को जो है निम्नलिखित में से किसने फ्लाइंग सिख की उपाधि दी थी? क्या वो जवाहरलाल नेहरू जी ने, लाल बहादुर शास्त्री जी ने, जनरल अयूब खान ने और जनरल याह्या खान ने? किसने दिया था फटाफट बताइए। यहाँ पे कह रहे हैं सर सी ऑप्शन होना चाहिए। ओके चलिए, जो लोग यहाँ पे सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं कि जनरल अयूब खान, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलें आगे की तरफ। बहुत बढ़िया, यहाँ पे क्या हो जाएंगे? जनरल अयूब खान। अगर हम मिल्खा सिंह जी की बात करें, इनकी एक पुस्तक भी है the race of my life, बहुत ही फेमस पुस्तक है। कौन सी? The race of my life. और ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि ये पुस्तक जो है the race of my life ये किसके द्वारा है, तो ये मिल्खा सिंह जी के द्वारा है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। Who among the following founded the Servant of Indian Society in 1905? देखिए कह रहे हैं निम्नलिखित में से किसने 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी? क्या वो दादा भाई नारोजी, मोतीलाल नेहरू, गोपाल कृष्ण गोखले और लाला लाजपत राय? किसने किया था? कह रहे हैं गोपाल कृष्ण गोखले होने चाहिए। ओके, तो जो लोग गोपाल कृष्ण गोखले कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखेंगे। ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले वही व्यक्ति हैं दोस्तों जिनको कहा जाता है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु। ठीक है, पॉलिटिकल गुरु किसके? महात्मा गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु थे ये। ये कई बार सवाल पूछा जाता है। ठीक है, किसके? महात्मा गांधी जी के। ठीक है, एम के जी, मोहनदास करमचंद गांधी जी के। अच्छा, ये 1905 में जो है प्रेसिडेंट भी थे ये। ठीक है, प्रेसिडेंट ये भी पूछा जाता है कि भाई ये प्रेसिडेंट थे, उन प्रेसिडेंट किसके, लेकिन यहाँ पे बनारस सेशन के। ठीक है, आपको याद रखना है बनारस सेशन के। ठीक है, इन्होंने अध्यक्षता की थी बनारस सेशन। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। यस, बहुत ही बढ़िया, प्रेसिडेंट थे आईएनसी जो बनारस सेशन में हुआ था, बिल्कुल। और 1905 में ही आपको याद होगा स्वदेशी मूवमेंट की भी शुरुआत हुई थी। चले आगे, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। In which year was the RBI nationalise? देखिए किस वर्ष में जो है आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ? 1971 में, 56 में, 49 में और 35 में, कब हुआ? वेरी गुड, यहाँ पे प्रियांशी, बलजीत, झांसी, राहुल, नव्या, बहुत बढ़िया। उन्नीस सौ उनचास उनचास जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा 1949 में। ठीक है, अब देखिए आरबीआई की अगर बात करते हैं तो आरबीआई जो है इसको एपेक्स बैंक कहा जाता है। ठीक है, एपेक्स बैंक, या फिर इसी को हम लोग बैंकर्स बैंक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बैंकर्स बैंक भी कहते हैं।
या फिर देखिए इसकी जो है रिकमेंडेशन किसने दिया था, तो यंग हिल्टन कमेटी ने रिकमेंड किया था। किस कमेटी ने? यंग हिल्टन कमेटी ने, ठीक है। और इसको बनाया किसके तहत गया? आरबीआई एक्ट 1934 के तहत बनाया गया। इसकी जो है स्थापना, एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? 1935 में हुई थी। और ये कहाँ पर हुई थी? कोलकाता में हुई थी। बाद में इसको शिफ्ट शिफ्ट किया गया 1937 में, इसको मुंबई में ट्रांसफर किया गया। कहाँ पे? मुंबई में। तो आज इसका हेडक्वार्टर आरबीआई का कहाँ पर है? मुंबई है। कहाँ पर है? मुंबई, महाराष्ट्र है, ये भी याद रखिएगा। और इसके प्रेजेंट में जो है गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास जी हैं, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए, वेरी गुड प्रियांशी, राहुल, विशाल, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, as per its preamble RBI can not have more than dash deputy governor. कह रहे हैं इसकी प्रस्तावना के अनुसार जो है आरबीआई के पास डैश से अधिक जो है राज्यपाल नहीं हो सकते हैं। दो, एक, चार और तीन कितने हो सकते हैं भाई? झांसी कह रहे सर टू होना चाहिए। ओके, बाकी लोग बताएंगे करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, सभी लोग फटाफट से। यहाँ पे कह रहे सर फोर्थ ऑप्शन कह रहे हो या फिर फोर कह रहे हो? यहाँ पे मुझे एक बात बताइए, जो फोर कह रहे हो या फोर ऑप्शन कह रहे हो? अभी देखिए दो चीज है यहाँ पे, फोर एक फोर्थ ऑप्शन, तो आप लोग बोल क्या रहे हो? अच्छा ऑप्शन नंबर सी ऐसा बोले, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी के साथ जो, जो लोग जा रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी के साथ जो लोग जा रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड प्रियांशी। आ, अच्छा राहुल ने कहा चार गवर्नर, बिल्कुल चार गवर्नर होते हैं, ठीक है। चलिए डिप्यूटी गवर्नर। अगला आपके लिए ये रहा, What is the amount of annual health cover available to the family under the Ayushman Bharat scheme of the government of India? देखिए दोस्तों, भारत सरकार के द्वारा जो है एक आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत की गई थी, उसके अंतर्गत एक परिवार को जो है मिलने वाली वार्षिक स्वास्थ्य सुरक्षा कितनी होती है? चार लाख की, तीन लाख की, दो लाख की या पांच लाख की, कितनी होती है? नव्या कह रहे हैं सर फाइव होना चाहिए। राहुल कह रहे हैं ठीक है, gk मोटिवेशन कह रहे हैं सर फाइव होना चाहिए। तो जो लोग यहाँ पे फाइव फाइव लाख कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, पांच लाख तक का। और ये सभी को दिया जाता है, तो जिनके पास आयुष्मान कार्ड है तो वो दोस्तों इस पांच लाख तक का जो है इलाज करा सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The noted dancer Ranjana Gauhar, कौन? Ranjana Gauhar is an exponent of which of the following dance style? कह रहे हैं कि प्रख्यात जो एक नृत्यांगना है रंजना गौहर, निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली की प्रतिपादक हैं? उड़ीसी, कथक, भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी। कौन सा डांस ये परफॉर्म करती हैं ये आपको बताना है, ठीक है।
यहाँ पे कह रहे सर उड़ीसी डांस होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? जो लोग उड़ीसी उड़ीसी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसी हो जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया, ठीक है, पद्मश्री से भी, ये भी सवाल पूछा जाता है। तो रंजना गौहर जी को पद्मश्री कब दिया गया था? तो 2003 में। पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था? 2003 में दिया गया था। उड़ीसी डांस जो है ये उड़ीसा में परफॉर्म किया जाता है और इसके जो फेमस डांसर हैं जैसे कि माधवी मुडगल हो गई, कौन जी? माधवी मुडगल फेमस डांसर हैं, ठीक है। केलूचरण मोहपात्रा कौन हो गए? केलूचरण मोहपात्रा, ठीक है, केलूचरण मोहपात्रा। सोनल मानसिंह कौन? सोनल मानसिंह हो गई, ये भी याद रखेगा, सोनल मानसिंह। इस तरीके के भी सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े तो एसएससी ले रहा है तो एसएससी में दोस्तों वैसे भी आर्ट एंड कल्चर में डांस, म्यूजिक, जो फेस्टिवल, टेम्पल्स, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following statement is true about the human eye? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा जो है कथन मानव नेत्र के बारे में सही है। कह रहे हैं rods are fewer than cones in the periphery of the retina, the auditory nerve transmit signal to the brain, the eye lens focuses light on the retina, the pupil control the iris. कौन सा इनमें से सही है ये आपको बताना है। सी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग जो लोग सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। The eye lens focus light on the retina, ये आपको ध्यान रखना है, तभी रेटिना पे जाके जो है इमेज बनती है, ठीक है। कई बार पूछा जाता है कि देखिए इस प्रकार से आईज होता है, ठीक है, ये आई बॉल है, ये यहाँ पे सिलेरी मसल्स होती है, क्या होती है यहाँ पे सिलेरी मसल्स होती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, आ, ये लेंस है, लेंस है कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस। यहाँ पर आपको प्यूपिल मिलेगा, क्या मिलेगा? प्यूपिल। ये ऊपर की तरफ जो है ये आइरिस है, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये पूरा आई बॉल है, ठीक है, क्या है? Eye ball. यहाँ पर दोस्तों एक ह्यूमर लिक्विड होता है, विट्रस ह्यूमर कहते हैं, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक्वस ह्यूमर और विट्रस ह्यूमर जो है लिक्विड मौजूद होता है आंखों में। आगे बात करें, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछ रहे हैं which of the following is a symptom of iodine deficiency in the body. कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है शरीर में आयोडीन की कमी का लक्षण है। क्या वो सडन वेट लॉस या फिर convulsion, swelling of the thyroid gland और नाइट ब्लाइंडनेस। जल्दी से बताइए।
यहाँ पे सी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके चलिए जो लोग सी ऑप्शन कह रहे हैं स्वेलिंग ऑफ थायराइड ग्लैंड, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसे कि आपको पता है कि अगर आयोडीन ना लिया जाए, ठीक है, तो क्या होता है कि वहां पे थायराइड ग्लैंड जो है थायरोक्सिन जनरेट नहीं कर पाता है। थायराइड ग्लैंड जो है थायरोक्सिन जो है जनरेट नहीं कर पाता है और जिसकी वजह से जो है यहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है थायराइड ग्लैंड में, जिसको हम लोग घेंगा भी कहते हैं। तो आयोडीन की वजह से, कमी की वजह से ग्वाइटर होता है, ठीक है। क्या होता है? ग्वाइटर। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि आयोडीन की कमी से क्या होता है, तो ग्वाइटर हो जाता है, घेंगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, the image formed in a plane mirror is. देखिए जो समतल दर्पण में बनी छवि डैश होती है, किस प्रकार की होती है? डिमिनिश्ड होती है, ब्लर्ड होती है, इन्वर्टेड, लेटरली इन्वर्टेड और मैग्नीफाइड, किस प्रकार की होती है सभी लोग बताइए। यहाँ पे ए कह रहे हैं, कुछ लोग सी कह रहे हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा C option, laterally inverted correct answer होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा, लेटरली इन्वर्टेड, ठीक है। आप लोग को देखा होगा प्ले मिरर में, देखिए लेफ्ट वाला जो है राइट की तरफ दिखाता है और राइट वाला लेफ्ट की तरफ दिखाता है ना, तो लेटरली इन्वर्टेड हो जाएगा, ठीक है। हाँ सेम साइज होता है, ये याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, अच्छा देखिए आप सभी लोग मुझे बताइएगा कि अगर मिरर के सामने आप जो है यहाँ पे आ, खड़े हैं, ठीक है, मान लीजिए आप ये खड़े हैं और आपकी हाइट जो है दस, दस नहीं मान लीजिए छह फीट है, ठीक है, तो मिरर की साइज कितनी ली जाए जिससे आपका पूरा का पूरा इमेज दिखेगा, ये आप जरूर बताइएगा, ठीक है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। Based on the recommendation of the Commission for Agriculture Cost and the Prices, the minimum support price in India declared by। देखिए कृषि लागत और मूल्य आयोग की जो है सिफारिश के आधार पर भारत में न्यूनतम समर्थन जो है डैश द्वारा घोषित किया जाता है। Revenue department, government of India, expenditure department या फिर डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर। जल्दी से बताइए किसके द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो एमएसपी जो है ये किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, भारत सरकार के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, correct answer option number B हो जाएगा। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The battle of Kannauj was fought between Sher Shah Suri and Humayun in dash. Kannauj का युद्ध जो है शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में डैश में लड़ा गया था। 1534, 36, 38 और 1540। कब लड़ा गया था?
पंद्रह सौ उनतालीस, पंद्रह सौ उनतालीस तो ऑप्शन में ही नहीं है। पंद्रह सौ चालीस, चालीस जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यस 1540। देखिए पंद्रह सौ उनतालीस में भी जो है यहाँ पे हुआ था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में, लेकिन पंद्रह सौ उनतालीस में जो हुआ था वो दोस्तों कन्नौज का युद्ध नहीं, चौसा का युद्ध था। कौन सा था? चौसा का युद्ध था। और दोनों में ही जो है यहाँ पर किसकी जीत हुई थी? शेरशाह सूरी की हुई थी। शेरशाह सूरी का बचपन का नाम या फिर रियल नेम क्या था? फरीद खान। क्या था? फरीद खान था, ये याद रखिएगा। कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करता था? तो सूरी डायनेस्टी को बिलोंग करता था, ये भी याद रखिएगा। और सूरी डायनेस्टी ने कब से कब तक राज किया था? तो 1540 से लेके 1555 तक राज किया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े। अच्छा, इसका मकबरा कई बार पूछ लिया जाता है, तो दोस्तों सासाराम में है, आपको मसूलियम जो है शेरशाह सूरी का सासाराम में देखने को मिलेगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं, where is ICAR Central Potato Research Institute located? देखिए आईसीआर केंद्रीय जो है आलू अनुसंधान संस्थान कहां पर है? लखनऊ, जलंधर, शिमला और तिरुवनंतपुरम। कहां पर है? शिमला, शिमला कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहेंगे? करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग शिमला कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। In which state is the Onam festival primarily celebrated? जो है ओणम त्योहार जो है मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु में, तेलंगाना में, कर्नाटका में या फिर केरला में? सभी लोग बताइए। यहाँ पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ओके, बाकी लोग ठीक है, डी ऑप्शन केरला, केरला जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, केरला। अब देखिए कई बार आप लोग से पूछा जाता है कि भाई तमिलनाडु में दोस्तों कौन सा त्योहार है जिसको हम लोग हार्वेस्ट फेस्टिवल बोलते हैं, तो वो पोंगल है। कौन सा है? पोंगल है। उसी तरीके से आप तेलंगाना का त्योहार देखोगे बोनालू, और ये बोनालू पूछा गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाएगा मैसूर दशहरा जो है ये कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है, तो मैसूर दशहरा जो है ये आपको कर्नाटका में देखने को मिलेगा, या फिर उगादी जो है फेस्टिवल, उगादी ये भी आपको कहाँ पर? कर्नाटका। उगादी जो है कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश तीनों जगह ये जो है सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, यस वेरी गुड, हाँ वेरी गुड प्रियांशी। तमिलनाडु का जो न्यू ईयर है वो पुथांडू कहलाता है, ठीक है, और तेलंगाना आंध्र प्रदेश का जो न्यू ईयर है उसको उगादी कहते हैं, ठीक है, और केरला का जो न्यू ईयर है उसको विशु कहा जाता है। तो अलग अलग नाम से अलग अलग त्योहार जाने जाते हैं। अगला सवाल, how many fundamental duties are provided by the part four A of the constitution of India? कह रहे हैं भारतीय संविधान के भाग चार ए द्वारा कितने मौलिक कर्तव्य प्रदान किए जाते हैं? उन्नीस, चौदह, ग्यारह और आठ, कितने किए जाते हैं?
सर क्लास टाइम बता दीजिए, मंगेश जी पूछ रहे हैं। तो दोस्तों क्लास का टाइम जैसे मैं आपको बता देता हूँ, Monday to Friday note down कर लीजिए कौन कौन सी क्लासेस होंगी, ठीक है। सुबह देखिए मॉर्निंग में छह से सात बजे हम लोग क्या करेंगे, सात बजे तक डेली करंट अफेयर, ठीक है, डेली होती है ये। फिर उसके बाद सात बजे से लेके आठ बजे हम लोग करेंगे Delhi police constable DPC, Delhi police constable, ठीक है, क्या है, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल, जहां पर हम लोग gk जीएस के सवाल करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद साढ़े आठ बजे से करेंगे नौ बजे मास्टर क्लास, ठीक है, मास्टर क्लास जो कि आधे घंटे की आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, ऐप पर अवेलेबल होती है। और दोपहर को दो से तीन बजे क्लास करेंगे हम लोग एसएससी स्टीनो के लिए, ठीक है। तो ये आप इन क्लासेस में जुड़ सकते हो, नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे बढ़े, और टू पी एम वाला क्यों नहीं हो रहा है क्लास? टू पी एम वाला दोस्तों अब डेली होगा, डोंट वरी, कल से स्टार्ट हो चुकी है ऑलरेडी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले, यहाँ पे करेक्ट आंसर बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा? फंडामेंटल ड्यूटी, तो ग्यारह हो जाएगी, कितनी? ग्यारह हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। फंडामेंटल ड्यूटी जो है ये कहाँ से ली गई है? यूएसएसआर से लिया गया है। फंडामेंटल ड्यूटी के जो है सजेशन कौन सी कमेटी ने दिया था? तो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। कौन सी? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर, With which of the following state does the Telangana not share its boundary? कह रहे हैं उस राज्य का पहचान कीजिए जिसके साथ तेलंगाना अपनी सीमा साझा नहीं करता है। क्या वो कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है और छत्तीसगढ़ है? फटाफट से बताइए। मास्टर क्लास के बारे में बताएं, ऋषि कह रहे हैं। मास्टर क्लास में देखिए, मास्टर क्लास एक्चुअली ऐप पर क्लास होती है, ठीक है। वो देखिए हाफ एन आवर की क्लास होती है, थर्टी मिनट की क्लास होती है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं ना, प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चंस के, ठीक है। तो वहां पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो आके, वहां पे हम लोग सारे एसएससी एग्जाम्स को कवर करने की कोशिश करते हैं उसमें, ठीक है। करेक्ट यहाँ पे दोस्तों जो लोग क्या कह रहे हैं, उड़ीसा कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए जो लोग यहाँ पे उड़ीसा उड़ीसा कह रहे हैं, भाई यहाँ पे ऑप्शन उड़ीसा तो है नहीं, ठीक है, तो तमिलनाडु करेक्ट आंसर हो जाएगा। भाई तेलंगाना जो है किसके साथ शेयर नहीं करता है? तमिलनाडु के साथ शेयर नहीं करता है। बाकी तो छत्तीसगढ़ के साथ शेयर करता है, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश से तो अलग ही हुआ है, है ना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? तमिलनाडु, तमिलनाडु के साथ शेयर नहीं करता। और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री वो है एम के स्टालिन। कौन है? एम के स्टालिन है। और अगर राज्यपाल पूछा जाएगा प्रेजेंट में गवर्नर कौन है, तो आर एन रवि है। कौन है? आर एन रवि। आगे बात करें, ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। Subhash Chandra Bose was elected president of dash Congress session in 1938। देखिए सुभाष चंद्र बोस जो है 1938 में डैश कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए थे। क्या वो हरिपुरा, कलकत्ता, दिल्ली और लखनऊ? कौन सा सेशन था? तो हरिपुरा कह रहे हैं, ओके।
चलिए, जो लोग हरिपुरा हरिपुरा कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हरिपुरा। देखिए सुभाष चंद्र बोस जी जो थे 1938 में और उन्नीस सौ उनतालीस में भी अध्यक्षता की थी। उन्नीस सौ उनतालीस में जो है इन्होंने त्रिपुरी, त्रिपुरी सेशन की की थी, ठीक है, त्रिपुरी, याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर। The water under the territory of India as measured by the appropriate baseline extend to dash nautical miles into the sea. कह रहे हैं उपयुक्त बेसलाइन द्वारा मापा गया भारत के क्षेत्र में पानी समुद्र में डैश समुद्री मील तक फैला है। क्या वो 16, 12, 21 और 18? क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे कह रहे सर 12 होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए, जो लोग यहाँ पे 12 12 कह रहे हैं, 12 नॉट यहाँ पे नॉटिकल माइल्स जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, option number two is the correct answer. अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल, which who among the following founded the Forward Bloc in 1939? कह रहे हैं निम्नलिखित में से उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी जी ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने, सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू जी ने। किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे यहाँ पे, सुभाष चंद्र बोस बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है, option number three is the correct answer. Next question बढ़ते हैं, which of the following is the directive principle of the state policy? ठीक है, आपसे कह रहे हैं कि यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का निर्देश सिद्धांत है? Protection of life and personal liberty, formation of gram panchayat, protection of interest of minorities या एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी। कौन सा इसमें दोस्तों डीपीएसपी से संबंधित है? पंचायत कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग बिल्कुल, जो लोग यहाँ पे पंचायत ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। फॉर्मेशन ऑफ पंचायत, ग्राम पंचायतों का गठन करना, जो कि आपने देखा होगा अनुच्छेद 40 में मेंशन है, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत जो कि मेंशन है आर्टिकल 40 में। डीपीएसपी जो है ये किस भाग में है? तो भाग 4 में है, और किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 36 से लेके 51 तक है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, The renowned classical singer Girija Devi was exponent of which form of Hindustani classical music? ठीक है, अभी कह रहे हैं प्रसिद्ध जो है शास्त्रीय गायिका गिरिजा देवी जो है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किस रूप की प्रतिपादक हैं? तराना, थुमरी, ख्याल और ध्रुपद। किसकी हैं? कह रहे थुमरी होना चाहिए, ओके, बाकी लोग चले, जो लोग थुमरी थुमरी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखिए अभी आपके एग्जाम में एमटीएस का एग्जाम चल रहा है, एमटीएस के एग्जाम में ये पूछा गया था गिरजा देवी कौन से घराना को बिलोंग करती हैं, ठीक है, यहाँ पे गिरजा देवी का घराना पूछ लिया गया था किस घराना से बिलोंग करती हैं, तो ये बनारस घराना से, किसको? बनारस घराना से बिलोंग करती हैं, ये भी याद रखिएगा। आगे बात करें, हाँ जी, वेरी गुड राहुल, बनारस घराना। अगला सवाल, who is the author of the book we are displaced my journey and stories from refugee girl around the world? पुस्तक वी आर डिस्प्लेस्ड जो है my journey and stories from refugee girl around the world के लेखक कौन है? क्या वो Madeleine Albright, Greta Thunberg, Taslima Nasreen और Malala Yousafzai? D option, D option we are displaced, बिल्कुल मलाला यूसुफजई द्वारा लिखी गई है और इनको 2014 में जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किससे सम्मानित किया गया था? नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। और इन्हीं के साथ हमारे किस भारत के व्यक्ति को दिया गया था? तो कैलाश सत्यार्थी जी को भी नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था 2014 में, वो भी किसमें? पीस में, ठीक है, कैलाश सत्यार्थी जी। और इन्होंने, कैलाश सत्यार्थी जी ने बच्चों के लिए बहुत ही किया है। इन्होंने एक जो है स्टार्ट भी किया था कैंपेन बचपन बचाओ, ठीक है, आंदोलन, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। Part 15 of the constitution of India deal with, Bharat के संविधान का भाग जो है 15 किससे संबंधित है? ऑफिशियल लैंग्वेज, अमेंडमेंट है, इमरजेंसी है या इलेक्शन है, किससे है? जल्दी से बताइए। जी हाँ, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इलेक्शन जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर आप बात करोगे, हाँ जी इलेक्शन ऑप्शन नंबर डी जो लोग कह रहे हैं बहुत बढ़िया, और लगभग सभी लोगों ने यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी कहा है इलेक्शन, इलेक्शन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ऑफिशियल लैंग्वेज किस में है, किस भाग में है, तो भाग 17 में है। किस में है? भाग 17 में है, याद रखिएगा। फिर पूछेंगे कि अमेंडमेंट किस में है, तो अमेंडमेंट जो है ये भाग 20 में है। किस में है? भाग 20 में है। इमरजेंसी किस में है, तो आप कहोगे भाग 18 में है। किस में है? पार्ट 18 में है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़े, हाँ 17 में ऑफिशियल लैंग्वेज है, ये आपको ध्यान रख लेना है। अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ओ हो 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 दोस्तों, यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए हैं, मिक्स क्वेश्चन किए हैं। प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन किया है जिससे आपको एक आइडिया लग जाए कि किस प्रकार के दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ऑलरेडी गए हैं, ठीक है। और इसी तरीके से डेली क्लास होगी मंडे टू फ्राइडे सुबह छह से सॉरी सात से आठ बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। पीडीएफ कैसे मिलेगी आपको? टेलीग्राम पे at the rate Gaurav sir testbook search करना है, वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट्स मिलेंगे, डेली पीडीएफ मिलेंगे, डिस्कशन होंगे, इंटरेक्शन होगा। तो मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर देता हूं, ठीक है। ये रहा लिंक आप लोगों के लिए, ठीक है, जिससे आप लोग आसानी से जो है जुड़ सकते हो। कहाँ पे?
टेलीग्राम पे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं किस तरीके से आपको ये सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो आप लोग देखिए यूट्यूब पे जाकर, यूट्यूब पे जाने के बाद आपको super coaching SSC railway by Testbook channel पर जाना है। वहां पर आप देखोगे सारी क्लासेस, स्क्रॉल डाउन करोगे ना तो आपको सारी क्लासेस आपको यहाँ पर देखिए मिल जाएंगी, ठीक है। बस आपको करना क्या होगा, बस क्या हो गया ये, हाँ जी, यहाँ पे जैसे ही आप देखोगे सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। आपको डेली करंट अफेयर मिल जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद SSC CPO, CGL TA two, steno की क्लास जो कि अपनी दोपहर को होगी, ठीक है, तो दोपहर पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, तो वहां पर भी अपन करने वाले हैं। तो ये सारी क्लासेस अपनी यहाँ पर की जाएंगी, ठीक है। और जो लोग कह रहे थे कोर्स कैसे अवेल करें, तो देखिए लाइव सेशन जो चल रहा है इसी लाइव सेशन में जाएंगे। लाइव सेशन में जाने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और सबसे पहले तो लाइक करना है जिन्होंने लाइक नहीं किया है सेशन को फटाफट से, और शेयर कर देंगे। और डिस्क्रिप्शन में SSC SuperCoaching जो है यहाँ पे लिंक मिल जाएगा। Just a minute, SSC super coaching यहाँ पे I guess link नहीं दी गई है, बट कोई नहीं, दूसरे सेशन से भी हम लोग जा सकते हैं, किसी और भी सेशन में आप जाओ और वहां से भी आप जा सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल करंट अफेयर वाले में ही चले जाते हैं, ठीक है। वहां पे जाने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन ओपन करना है। ओपन करते ही SSC SuperCoaching का लिंक दिया गया है, इसको आप ओपन करोगे, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल दी जाती है। आप देखिए यहाँ पर आपको सुपर कोचिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करने के बाद ना आपको सारे एग्जाम के ऑप्शन आ जाते हैं। तो एसएससी के एग्जाम पे आप गए, एसएससी के एग्जाम पे जाने के बाद आप कोई से भी एग्जाम पे आप जा सकते हो। जैसे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के उस पर जाइए और यहाँ पर आप लोग प्राइसिंग पे जाके देख सकते हैं, आपको एग्जाम का सारा कुछ दिखा दिया जाता है और आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो कूपन कोड फॉर डिस्काउंट, ठीक है। तो G A U R A V M, Gaurav M जैसे अप्लाई करोगे आप यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा और आप तैयारी अपनी कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। ठीक है, तो चलिए सेशन करते हैं समाप्त। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।